जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आज की तारीख में तो ऐसा है कि कोई मूवी यदि बन रही है और बनते बनते विवादों में ना आए तो शायद उसकी मार्केटिंग अधूरी रह जाती है। कोई भी मूवी आप उठा के देख लीजिए, ऐसी आपको इक्का दुक्का मूवी ही मिलेंगी जो इसमें लेकर कोई विवाद नहीं होता है, अन्यथा लगभग लगभग हर मूवी को लेकर विवाद आपको देखने के लिए मिल ही जाएगा। अभी आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा बज़ में है gadar 2, जो कि सनी देओल की आने वाली मूवी है और गदर का ये सेकंड पार्ट होने वाला है जो करीब 22 साल बाद आ रहा है। इसमें सकीना का किरदार निभाने वाली है एक बार फिर से अमीषा पटेल। अब इसको लेकर क्या Controversy हुई है वही ज़रा जान लेते हैं। दरअसल एक्टर व गुरदासपुर से सांसद सनी देओल की अपकमिंग film gadar 2 विवादों में है। film के एक सीन पर शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी मतलब कि SGPC ने ऐतराज़ जता दिया है। SGPC ने सनी के साथ साथ film डायरेक्टर के खिलाफ भी कार्रवाई की मांग करी। दरअसल SGPC को gadar 2 के एक सीन पर ऐतराज है। film का ये सीन एक गुरुद्वारे में फिल्माया गया है। इसमें सनी देओल व एक्ट्रेस अमीषा पटेल एक दूसरे की बाहों में बाहें डाले नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही एक ग्रुप पीछे गतका लेकर भी खड़ा दिख रहा है। film की अभी शूटिंग चल रही है और शूट करते हुए ये सीन सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। SGPC के महासचिव गुरचरण सिंह ग्रेवाल ने कहा कि एक सिख होते हुए सनी देओल इस तरह के दृश्य को गुरुद्वारे के परिसर में फिल्मा रहे हैं। दोनों एक ऐसी मुद्रा में हैं जो गुरुद्वारा परिसर में निंदा योग्य है और उन पर फूल भी बरसाए जा रहे हैं। उन्हें समझना चाहिए कि गुरुद्वारे की एक मर्यादा होती है और इस तरह के दृश्य यहाँ नहीं फिल्माए जा सकते। इससे पहले हिमाचल में gadar 2 पर बवाल हुआ था। दरअसल तब मेकर्स ने हिमाचल प्रदेश के पालमपुर के गांव में भालेद के एक घर में film की शूटिंग करी और उसके मालिक को तयशुदा पैसा नहीं दिया। gadar 2 के मेकर्स ने इस घर में करीब 10 दिन तक शूटिंग करी थी। मकान मालिक का कहना था कि film की शूटिंग 3 कमरों और एक हॉल में होनी थी और मेकर्स ने रोज का 11,000 रुपए का किराया देने का एग्रीमेंट किया था। मकान मालिक का आरोप था कि मेकर्स ने निर्धारित जगह के अलावा पूरे घर में शूटिंग करी। इतना ही नहीं, उसके बड़े भाई के घर में भी शूटिंग करी। इस बीच उन लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा और इस वजह से मेकर्स को 56 लाख का बिल देकर उन्होंने घर में शूटिंग रोकने की मांग करी। 2001 में सनी देओल और अमीषा पटेल की मूवी गदर एक प्रेम कथा रिलीज हुई थी। 22 साल के बाद इन्हीं दो चेहरों को लेकर इस film का सीक्वल बनाया जा रहा है, जिसके 11 अगस्त को रिलीज होने का अनुमान है। बंटवारे पर बनी इस film को स्वतंत्रता दिवस के आसपास ही film प्रोड्यूसर रिलीज करना चाह रहे हैं। गदर एक प्रेम कथा भारत पाकिस्तान बंटवारे के समय के हालातों पर बनी ये film है, जो कि अपने डायलॉग और संगीत के कारण काफ़ी हिट हुई थी। 22 साल बाद शुक्रवार को ये film एक बार फिर से री रिलीज भी की गई है। तो जाहिर सी बात है इस मूवी को लेकर अपने आप में एक काफ़ी अच्छा बज़ बना हुआ है, लेकिन अब क्योंकि इससे भी Controversy जुड़ गई है तो ऑब्वियस सी बात है वो लोग भी जो इस मूवी के बारे में नहीं जानते हैं अब इस मूवी के बारे में जान ही जाएंगे। खैर, सनी देओल की ये मूवी आने वाली है। एक बड़ा तबका है जो कि इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा बेसब्री से देखने का इंतज़ार भी कर रहा है। तो ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि 22 साल बाद एक रीमेक को लाना क्या ज़बरदस्ती है, ज़रूरत है, ये तो खैर वक्त बताएगा। लेकिन कलेक्शन के लिहाज से मूवी कैसा क्या करती है, फिलहाल सोशल मीडिया के ट्रेंड्स के हिसाब से तो काफ़ी अच्छा दिखाई पड़ रहा है। अब देखना होगा कि रिलीज़ के बाद इसका क्या होता है। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।